नमस्कार दोस्तों, मैं गजानंद अग्रवाल KISAN CANTEEN चैनल से, और आज हम लोग स्पेशल कुछ जानने के लिए तैयार हैं। जो शहरों में आजकल बागवानी लोग कर रहे हैं, उसमें लोग GROW BAG का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हम लोग जानने के लिए तैयार हैं कि किस तरह के GROW BAG हम लोगों को मार्केट से परचेज करने चाहिए और किन टेक्निकल पॉइंट्स का हम लोगों को GROW BAG परचेज करते टाइम ध्यान रखना चाहिए। तो आज का वीडियो बड़ा स्पेशल होने वाला है उन महिलाओं के लिए, उन लोगों के लिए जो लोग अपनी छतों पर, अपनी बालकनी में या अपने ग्राउंड स्पेस पे इस तरह की खेती करना चाहते हैं, GROW BAGS के अंदर वेजिटेबल ग्रो करना चाहते हैं, ऑर्नामेंटल प्लांट्स लगाना चाहते हैं, हर्बल प्लांट लगाना चाहते हैं, उनके लिए ये आज का वीडियो बड़ा स्पेशल है। सबसे ख़ास बात यह है कि आज हम आप लोगों को डिफरेंट टाइप से इस चीज़ की स्पेशलिटी बताएंगे कि किस तरह के हम लोगों को GROW BAG लेने चाहिए और उन GROW BAG की क्या स्पेशलिटी होनी चाहिए ताकि हम लोगों को लॉन्ग लाइफ इसकी, अ, बेनिफिट्स मिल सकें। चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं GROW BAG के बारे में जानने के लिए। देखिए दोस्तों, जो GROW BAG अभी आपको हम दिखाने जा रहे हैं ये GROW BAG है। इस, इस GROW BAG का इस्तेमाल हम लोग लीफी वेजिटेबल्स के लिए कर सकते हैं। इसका जो साइज है ये 24 इंच का इसका गोला है, यानी घेरा है, और करीब करीब 6 इंच ये ऊंचा है। जितनी भी लीफी वेजिटेबल्स होंगी, चाहे उसमें धनिया हुआ, पालक हुआ, मेथी हुआ या अन्य कोई भी लीफी वेजिटेबल्स जिसको हम लोग इंग्लिश वेजिटेबल्स में भी काउंट करते हैं, उनको हम लोग इसमें इजीली ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि बेसिकली उसके लिए 6 इंच से ज़्यादा की ऊंचाई नहीं चाहिए। और एक ख़ास बात मैं आपको बता दूं कि ये जो मटेरियल है ये एच डी पी का बना हुआ है और इसकी खास बात यह है कि ये 500 micron से बना हुआ है। हम लोगों को जो बाज़ार में हल्के GROW BAG मिलते हैं उनका कतई इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, उनसे बहुत ऑफ लॉसेज हैं। एक तो हमारा पैसा वेस्ट होता है क्योंकि हम लोगों को बार-बार परचेज करना पड़ेगा। दूसरा नुकसान ये है कि हम, हमारे द्वारा पर्यावरण को भी नुकसान होता है, क्योंकि वो हल्के micron के होते हैं, 200 micron, 150 micron, 250 micron के, तो उनकी लाइफ बहुत कम होती है। ख-, खास ये रहता है कि उसका कलर भी फेड हो जाता है कुछ समय के अंदर। तो चलिए, ये GROW BAG जो आप देख रहे हैं ये GROW BAG है, 24 इंच इसका डाया है और 6 इंच इसकी, अ, डेप्थ है, और इसमें हम लोग धनिया, पालक, मेथी इस तरह की चीज़ें उगा सकते हैं। कुछ लोग जिनको इस तरह के GROW BAG में, अ, थोड़ा बड़ा लग रहा है तो उन लोगों को हम लोग छोटा GROW BAG भी, अ, सजेस्ट करते हैं। ये देखिए, ये भी GROW BAG धनिया, पालक, मेथी इस तरह की लीफी वेजिटेबल्स के लिए है। बस फ़र्क इसमें इतना ही है कि ये जो है ये 15 इंच चौड़ा है यानी गोला है और 6 इंच ऊंचा है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट GROW BAG के बारे में देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये बड़ा स्मॉल GROW BAG है और बहुत प्यारा लुक है। आप जैसा इसको देख पा रहे हैं, उठाने में इतना लाइट वेट है कि आप इस तरह के GROW BAG, हज़ार GROW BAG अपनी गाड़ी में, फोर व्हीलर कार में, छोटी से छोटी कार में आप कैरी कर सकते हैं, इजीली कैरी कर सकते हैं। बस फ़र्क ये है कि ये हैवी micron का है, ISI मार्क्ड है, तो इसको आप ज़्यादा मोड़ा मोड़ी नहीं कर सकते क्योंकि ये मुड़ेगा नहीं। जनरली क्या होता है, बाज़ार में जो हल्के GROW BAG मिलते हैं, सस्ते GROW BAG मिलते हैं, उन GROW BAG के अंदर क्या है दिक्कत कि उनको आप मोड़ के वो लोग भिजवाते हैं, वो इजीली, स्टैंड अप नहीं हो सकती, ये बहुत ईजीली स्टैंड अप हो सकता है। आप देख पा रहे हैं जैसा कि ये देखिए, इसका जो साइज़ है फ्रेंड्स, इसका साइज़ है आठ इंच का एक गोला है और करीब करीब छः इंच इसकी ऊंचाई है। और ये जो GROW BAG हम लोगों ने बनाया है ये सिंगल प्लांट्स के लिए है, जिसमें आप फूल गोभी, पत्ता गोभी इस तरह के प्लांट्स आप लगा सकते हैं। चाहें तो एक सिंगल सिंगल प्लांट आप लगा सकते हैं, फूल गोभी, पत्ता गोभी इस तरह की चीज़ों के लिए। बड़ा ही प्यारा और बहुत सुंदर है। इसमें आप फ्लावर इंडोर प्लांट भी लगा सकते हैं, बहुत ही सुंदर है। ये इस तरह के बोनसाई प्लांट्स के लिए है जो घरों के अंदर हम लोग इंडोर रखते हैं, उनको भी हम लोग सजेस्ट करते हैं कि आप इस तरह के GROW BAG मल्टीपल स्टैंड के साथ में लगा सकते हैं। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट GROW BAG देखते हैं। देखिए फ्रेंड, ये भी कितना प्यारा लुक है। सबसे खास बात है कि इसकी जो बनावट है ना, वो हमारे लेदर वाले कारीगरों के द्वारा बनाई जाती है और स्पेशल ये लोग बाहर के कारीगर हैं, वही इसको बना पा सकते हैं, क्योंकि इतनी सुंदरता आना इम्पॉसिबल है जनरली जो लोग बनाते हैं उनसे। तो इसका जो साइज है वो है कि ये आठ इंच, ये दस इंच चौड़ा है और सात इंच ये ऊंचा है। इसमें भी हम लोग पत्ता गोभी, फूल गोभी, ब्रोकली इस तरह के प्लांट लगा सकते हैं और इजीली ग्रो कर सकते हैं। सबसे खास बात है कि इसमें पानी निकलने के लिए हम लोगों ने नीचे की सिलाई का बेस बना रखा है और हमारी टोटल सिलाई डबल सिलाई है सर, सिंगल सिलाई में कोई भी मटेरियल हमारा अवेलेबल नहीं है सर। नेक्स्ट GROW BAG हम लोग देखने जा रहे हैं। ये देखिए, ये बहुत प्यारा और बहुत सुंदर GROW BAG है। इस GROW BAG की जो चौड़ाई है वो दस इंच है और ऊंचाई भी सेम इक्वल है। हमारी जितने भी GROW BAG आपको मिलेंगे वो हमारे हॉर्टिकल्चर सजेशन से मिलेंगे। हम लोगों ने हॉर्टिकल्चर स्पेशलिस्ट की गाइडेंस पे ये काम किया है ताकि इसमें मीडिया भी कम लगे और ग्रोथ रेट भी अच्छी रहे, क्योंकि बिना हॉर्टिकल्चर स्पेशलिस्ट के यदि हम लोग GROW BAG किसी को सजेस्ट करते हैं तो सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि उसके अंदर लगने वाला मटेरियल बहुत ज़्यादा हो जाता है और छत पे थोड़ा भारपन आ जाता है। इसको हम लोग दस इंटू दस इंची का GROW BAG बोलेंगे सर। और इसके अंदर हम लोग सिंगल वेजिटेबल्स लगा सकते हैं, जिसमें आपका हो गया मिर्च हो गया, टमाटर हो गया, बैंगन हो गया, भिंडी हो गया, इस तरह के प्लांट हम लोग ईजिली इसमें ग्रो कर सकते हैं सिंगल सिंगल। चलिए नेक्स्ट GROW BAG देखते हैं हम लोग। और ये GROW BAG बहुत ही प्यारा GROW BAG है, इसका साइज़ बहुत ही अच्छा है। जनरली इस तरह के GROW BAG हमारे से ज़्यादा लोग लेते हैं। इसका जो साइज़ आप देखेंगे तो ये तेरह इंच इसका गोला है, मतलब घेरा है, और बारह इंच इसकी ऊंचाई है। और ये GROW BAG बड़ा प्यारा है। सबसे खास बात ये कि आपको सारे GROW BAG स्टैंडी टाइप के दिखेंगे, आपको ऐसा नहीं लगेगा कि कहीं लचीला GROW BAG है। आपको फैब्रिक में भी नज़र आएगा कि कितना स्टैंडी है इस तरह का GROW BAG. ये GROW BAG में हम लोग हर तरह के प्लांट लगा सकते हैं, जिसमें मिर्च हो गया, भिंडी हो गया, बैंगन हो गया, टमाटर हो गया, इस तरह के प्लांट हम लोग इजीली ग्रो कर सकते हैं। हर हर GROW BAG हम लोग दो तरह के मॉडल पे रख रखे हैं। किसी को थोड़ा सस्ता चाहिए तो सस्ते वाला ले सकता है, थोड़ा हल्का सा महंगा चाहिए तो महंगे वाला ले सकता है। और इतने लाइट वेट है कि आप घर में कहीं भी रख सकते हैं, बालकनी में, छत पे या ग्राउंड पे, कहीं भी। अब हम लोग नेक्स्ट GROW BAG देखने जा रहे हैं। ये GROW BAG बहुत ही प्यारा GROW BAG है। इसका साइज है सोलह इंच, इसका गोला है और 11 इंच इसकी ऊंचाई है। इसमें हम लोग बेल वाली सब्जियां कर सकते हैं चाहें तो। बेल वाली सब्जियां जनरली आप मानिए कि आपको लौकी करनी है, तुरई करनी है या जिस तरह की और करेला करना है, इस तरह के प्लांट्स आप इसमें इजीली ग्रो कर सकते हैं और बहुत अच्छे ढंग से ये चलेंगे। ये हमारा GROW BAG का डिवीज़न चल रहा है। GROW BAG में हम लोगों के पास में नौ तरह की वेराइटी है। ये अभी हमारा जो चल रहा है ये सोलह इंटू ग्यारह इंची वाला है। अब हम लोग नेक्स्ट जो देखने जा रहे हैं बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है। ये देखिए, ये जो GROW BAG है इसकी गोला है 18 इंच और ऊंचाई है 18 इंच। इसमें हम लोग बोनसाई फ्रूट प्लांट लगा सकते हैं, जिसमें पापाया हो गया आपका, आपका गुआवा हो गया, अमरूद, अनार और केला हो गया। इसके अलावा हम लोग और भी तरह के प्लांट्स, जो मैंगो है, मैंगो में बोनसाई भी लगा सकते हैं। तो इस तरह के जो फ्रूट प्लांट हैं उनको हम लोग इजीली इसमें ग्रो कर सकते हैं। कुछ लोगों को लगता है कि बेल वाली सब्जियां हम लोगों को थोड़े ऊंचे वाले में लगानी चाहिए, तो वो इजीली ऊंचे वाले में भी लगा सकते हैं। तो ये फ्रूट प्लांट का भी ऑप्शन है हमारे पास में अवेलेबल। अब हम लोग एक नेक्स्ट GROW BAG देखने जा रहे हैं, वो इसका एक तरीके से सब्सटीट्यूट है और थोड़ा बड़ा है। ये देखिए, ये जो GROW BAG आप देख रहे हैं इसकी हाइट है 24 इंच और जो डाया है यानी गोला है वो भी 24 इंच है। और इसको जनरली हम लोग यूज़ करते हैं फ्रूट प्लांट के लिए। तो जो फ्रूट प्लांट है उनको हम लोग इस तरह के GROW BAG में यूज करके उगा सकते हैं। सबसे ख़ास बात यह है कि हम लोग इनको इजीली छत पे रख सकते हैं और इनकी जो लाइफ है वो कम से कम चार से पाँच साल है। तो कहीं भी आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बस आप लोग जब भी किसी से GROW BAG परचेज करें तो उसकी क्वालिटी को एश्योर करें। जैसे गोल्ड की एश्योरेंसी क्या होती है कि उसका होल मार्क देख के गोल्ड की एश्योरेंसी का पता करते हैं। तो उसी तरीके से GROW BAG जब भी आप खरीदें तो दो चीज़ें स्पेशली आप उससे पूछें। एक तो आप उससे पूछें कि वो ISI मार्क्ड है या नहीं है, और ISI मार्क में किसी का सिंबल देखने से नहीं चलेगा, उसमें एक CML नंबर होता है, CML नंबर देखकर ही आप परचेज करें। सेकंड थिंग ये है कि इसका micron ज़रूर पूछें, क्योंकि micron पूछना बहुत नेसेसरी है। यदि ये 500 micron का है तो आपका पाँच साल कहीं भी नहीं जाएगा। जनरली लोग क्या करते हैं, 200 ग्राम के GROW BAG को भी पाँच साल के लिए बताते हैं कि पाँच साल चलेगा, जबकि ऐसा कभी नहीं होता है। हमारे पास बहुत तरह के ट्रायल्स हैं इसके और हमारे पास प्रैक्टिकल रिजल्ट्स हैं। तो हम आप सभी को सजेस्ट ये करते हैं कि इस तरह के GROW BAG, केवल जो टेक्निकल GROW BAG हैं वो ही आप परचेज करें। धन्यवाद। हम आपसे जुड़े रहेंगे, आपसे जानकारियाँ शेयर करते रहेंगे। पुनः मैं आपको हर GROW BAG की साइज और चीज़ दिखा रहा हूँ। ये देखिए, जो आप अभी देख पा रहे थे वो सारे तरह के GROW BAGS हमने यहाँ रखे हैं। पुनः एक बार आपको दिखा रहा हूँ मैं एक एक GROW BAG। आप एक बार लास्ट में जाते टाइम हर GROW BAG को देख सकते हैं। ये आपका सबसे पहले वाला है चौबीस इंटू छः वाला। उसके बाद ये वाला जो GROW BAG है ये आपका आठ इंटू छः वाला है। ये आपका पंद्रह इंटू छः वाला है लीफी वेजिटेबल्स के लिए। ये वाला GROW BAG है दस इंटू आठ का है।
ये वाला आपका GRO BAG दस इंटू दस का है, ये वाला आपका GRO BAG तेरह इंटू बारह का है, ये वाला आपका GRO BAG सोलह इंटू ग्यारह का है, ये वाला GRO BAG आप देख रहे हैं अट्ठारह इंटू अट्ठारह का है और लास्ट वन ये GRO BAG आपका चौबीस इंटू चौबीस का है। Thank you very much everybody, आप लोगों ने हमारे GRO BAGS की रेंज को देखा। धन्यवाद, पुनः मिलेंगे जल्द से जल्द।